एक दुखद खबर, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी के महासचिव सीताराम येचुरी का बहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया। निमोनिया की शिकायत होने के बाद उन्हें 19 अगस्त को दिल्ली के एम्स अस्पताल में भर्ती कराया गया था। 25 दिन से उनका इलाज चल रहा था। परिवार ने अस्पताल को CPI(M) नेता की बॉडी डोनेट की है। वे तीन बार पार्टी के महासचिव रहे थे और वहीं CPI(M) की ओर से जारी एक बयान में कहा गया है कि कॉमरेड sitaram yechury को सांस की नली में गंभीर संक्रमण हुआ था। डॉक्टर्स की टीम उनका इलाज कर रही थी। sitaram yechury के निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुख जताया। उन्होंने सोशल मीडिया साइट पर लिखा कि sitaram yechury के निधन से दुख हुआ। वो वामपंथ के अग्रणी नेता थे और सभी राजनीतिक दलों से जुड़ने की अपनी क्षमता के लिए जाने जाते थे। उन्होंने एक प्रभावी सांसद के रूप में भी अपनी पहचान बनाई। इस दुख की घड़ी में मेरी संवेदनाएं उनके परिवार और प्रशंसकों के साथ हैं। ओम शांति। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने भी दुख जताया। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि sitaram yechury मेरे दोस्त थे, वो भारत के विचार के सच्चे रक्षक थे और देश को अच्छी तरह से समझते थे। मैं उनके साथ की गई लंबी चर्चाओं को बहुत याद करूंगा। इस दुख की घड़ी में उनके परिवार के प्रति मेरी गहरी संवेदना। राहुल गांधी की ओर से ये ट्वीट किया गया है, sitaram yechury मेरे अच्छे दोस्त थे, वो भारत के विचार के सच्चे रक्षक थे और देश को अच्छी तरह से समझते थे। मैं उनके साथ लंबी चर्चाओं को बहुत याद करूंगा। इस दुख की घड़ी में उनके परिवार के प्रति मेरी गहरी संवेदना है।